सब्जियों की खेती में machan vidhi का उपयोग काफी लाभकारी साबित हो रहा है। इस विधि से खेती करने वाले किसान अधिक पैदावार प्राप्त कर सकते हैं और इससे होने वाले फायदे भी कई गुना बढ़ जाते हैं। कृषि विशेषज्ञों का मानना है कि machan vidhi से खेती करने से न केवल उत्पादन में वृद्धि होती है, बल्कि फसलों की गुणवत्ता भी बेहतर होती है। आपको बताते चले कि machan vidhi में सब्जियों की बेलों को जमीन पर फैलाने के बजाय लकड़ी या बांस के मचान पर चढ़ाया जाता है। इस विधि से सब्जियां जमीन से ऊंचाई पर रहती हैं, जिससे पर्याप्त धूप और हवा मिलती है। इसके अलावा इस विधि से फसलों को कीड़ों और बीमारियों से भी कम नुकसान होता है।
मैं प्रोफेसर अशोक कुमार सिंह, श्री मुरली मनोहर टाउन महाविद्यालय बलिया में कृषि रसायन एवं मृदा विज्ञान विभाग में प्रोफेसर हूँ और यहाँ पर पिछले 19 सालों से 19-20 सालों से कृषि शिक्षा, शोध और अनुसंधान के क्षेत्र में हम लोग काम कर रहे हैं ताकि किसानों को लाभ मिल सके और छात्रों को भी इसका लाभ मिल सके। सब्जियों की खेती में खास करके lauki वर्गीय सब्जियों की खेती में, जिसमें कि lauki, नेनुआ, करेला, कुम्हड़ा और कद्दू, ककड़ी, खीरा, इस तरह के सब्जियों में तिरोई, सतपुतिया, ये सभी lauki वर्गीय में आते हैं। तो lauki वर्गीय सब्जियों में जो machan vidhi है वो अपने देश की बहुत पुरानी और परंपरागत विधि है, लेकिन अब इसको एक वैज्ञानिक स्वरूप दे दिया गया है। तो ये वैज्ञानिक स्वरूप सब्जियों के, इन सब्जियों की खेती के लिए बड़ा लाभदायक है और उत्पादन के लिए भी बहुत अच्छा है, क्योंकि इसके उत्पादन में लगभग 30 से 35 परसेंट तक की बढ़ोतरी पाई गई है। machan vidhi में सब्जियों की खेती वैसे ही करते हैं जैसे सीधे खेत में करते हैं, लेकिन जैसे ही सब्जी उग करके थोड़ी बड़ी होती है तो उसके चारों ओर से एक मचान बना दिया जाता है और उस मचान पर फिर सब्जी को चढ़ा देते हैं रस्सी के सहारे, या उसके जो बड़े-बड़े टेंड्रिल्स होते हैं जो पकड़ करके चढ़ते हैं उनसे चढ़ा दिया जाता है। मचान की ऊंचाई निर्भर करती है कि हमारे पास ज़मीन की उपलब्धता क्या है और हमारे पास साधन की उपलब्धता क्या है। मचान लकड़ी के भी बना सकते हैं, मचान लोहे का भी बना सकते हैं और मचान तार का भी बना सकते हैं। सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि सब्जी उस पर चढ़ करके अपने हिसाब से फलती फूलती और बढ़ती है, जिसके कारण बीमारी और कीटों का प्रभाव कम होता है और रोशनी, धूप, हवा ज़्यादा मिलने से उसकी उत्पादकता में वृद्धि होती है। तीसरा जो सबसे महत्वपूर्ण फ़ायदा है वो फ़ायदा ये है कि इस तरह की सब्जियों की साइज, जैसे lauki अगर है या करेला है या नेनुआ है या फिर सतपुतिया तरोई है या कोहड़ा है, तो उसकी एक निश्चित साइज हमको मिलती है। जैसे ही उसका परागण हो करके थोड़े से आकार को लेना शुरू करती है lauki, नेनुआ या फिर कद्दू, तो हम हमारे जो इच्छित हमारी जो क्षमता है या जितना हम चाहते हैं कि इसकी बढ़वार हमको एक फीट का मिले, तो एक फीट लंबे आकार के पॉलीथीन के पैकेट ले लेते हैं और उसमें छोटे छोटे छेद कर देते हैं ताकि हवा का आवागमन होता रहे और उस शुरू हो रहे फल के ऊपर बांध देते हैं। और जैसे ही वो lauki एक फीट साइज की होती है या नेनुआ छः इंच साइज का होता है तो उसको ऊपर से कट कर लेते हैं। तो बाजार में इस तरह के सब्जियों का हमको मूल्य बहुत अच्छा मिलता है। एक साइज की सब्जियां मिलती हैं, एक साइज की lauki मिलेगी, एक साइज का नेनुआ मिलेगा, एक साइज का कद्दू मिलेगा। तो इससे एक ये बहुत बड़ा फायदा है। दूसरा ये है कि इसमें पोषक तत्व प्रबंधन बड़ा ही उपयोगी और बड़ा ही आसान हो जाता है। हम जड़ों में खाद और उर्वरकों का इस्तेमाल आसानी से कर सकते हैं। तीसरा, जगह कम घेरता है ये और कम स्थान में ज़्यादा सब्जियों की खेती की जा सकती है। चौथी जो सबसे बड़ी बात है, अगर किसी के पास अपना लान हो तो लान के किनारे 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 मचान बना दे और उस मचान पर इन सब्जियों को उसके नीचे बो करके इन सब्जियों को ऊपर चढ़ा करके अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। तो इसलिए machan vidhi बहुत उपयोगी है। और दूसरा जो एक बड़ा अच्छा गुण है इन machan vidhi का कि सब्जियां ज़मीन पर जब उनके फल पड़े रहते हैं तो थोड़े दाग पड़ जाते हैं, सड़ने भी लगते हैं, कीड़े भी लगते हैं, और अगर मचान पर हैं तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं आती है, वो लटक के बहुत अच्छे से फरते हैं। एक और बात है, ये जो machan vidhi है वो डाइवर्सिफाइड फार्मिंग सिस्टम, जो खेती की विविधीकरण प्रणाली है, इसमें बड़ा कारगर है। हम तालाब में भी किनारे किनारे मचान बना करके सब्जी खेती कर सकते हैं, मतलब मछलियों की खेती और सब्जी की खेती साथ साथ किया जा सकता है, इसलिए ये विधि बहुत अच्छी कारगर है।
local18 के लिए बलिया से सनंदन उपाध्याय की रिपोर्ट।